हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dayal Chaudhary, team CLC, team chemistry. आज अपन दंगल का सॉल्यूशन यहाँ देखने जा रहे हैं। इससे पहले आपने DCM दिया, फिजिक्स को दिया, CLC की तरफ से आपको बहुत सारा मैटर यूट्यूब पर मिल चुका है, जिसमें कई टेस्ट सीरीज आई है, उनका VIDEO SOLUTION आए। ऐसे टोटल अपन आपको 12,370 क्वेश्चन दे चुके हैं और उसी सीरीज में अपन दंगल के आज फर्स्ट पेपर का यहाँ पर VIDEO SOLUTION करने जा रहे हैं। क्लियर? फर्स्ट क्वेश्चन है अपना, which of the following is a polar molecule. कौन सा आपके पास मॉलिक्यूल है जो कैसा है, पोलर है। पोलर का मतलब है आपके पास यहाँ पे mu is equals to not zero, mu is equals to not zero जिसके लिए आ जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका पोलर। यहाँ पे अपन बात करें तो इसका हाइब्रिडाइजेशन कितना आता है, sp3। इसका मतलब ये तो रेगुलर टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री रखता है, सारे साइड एटम सेम है, इसके लिए mu is equals to zero होगा, ये तो नॉन पोलर है। BF3 की बात करें तो sp2 hybridisation है, साइड एटम सेम है, तो इसके लिए भी mu is equals to zero है। इसके लिए बात करें तो इसमें sp3d2, हालांकि दो लोन पेयर हैं इसमें, लेकिन देखिएगा ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन, ये एक स्क्वायर प्लेनर स्ट्रक्चर हो गई जिसमें दो लोन पेयर प्लेन के अबव और प्लेन के बिलो, ऊपर और नीचे, ये बैलेंस कर रहे हैं, तो स्क्वायर में रह गई ये चारों, तो इसके लिए भी म्यू जीरो हो जाएगा। डन। अब आपके पास कौन बच गया, SF4। इसका sp3d hybridisation है, के शेप होता है ये, जिसमें आप देखना चाहिए तो S, ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन, ये दोनों बॉन्ड एक्सियल होते हैं, वो थोड़े झुक जाते हैं इस लोन पेयर के रिपल्सन की वजह से, तो इसके लिए mu is equals to not zero, तो आपका कौन सा आ गया यहाँ पे, फोर्थ आंसर आ जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें यहाँ पे, मैच आइटम ऑफ कॉलम है फर्स्ट, इसमें वही है, कॉलम फर्स्ट को सेकंड के साथ मैच करना है। अच्छा क्वेश्चन है। सबसे पहला कॉलम में दे रखा है साइनाइड प्रोसेस, तो साइनाइड प्रोसेस आप अच्छे से जानते हैं, बिल्कुल केमिकल, ये लीचिंग मेथड है आपका, ये आप बोला जाए तो हिंदी में निक्षालन विधि है, जो मेनली आपके काम में आती है किसके लिए, साइनाइड प्रोसेस गोल्ड और सिल्वर के लिए। तो यहाँ पे आपको दे रखा है एक्सट्रैक्शन ऑफ गोल्ड, तो इसके लिए तो आपका आ जाएगा fourth. Fourth froth flotation method, ये एड्सॉर्प्शन थ्योरी पे काम करती है, सबको पता है। इसके अलावा वेटिंग नेचर पे डिपेंड करती है कि एस के जो और है आपका और इंप्योरिटीज है उनकी भीगने की टेंडेंसी पर है। मतलब आपकी जो धातु है, मेटल है एस का, ये तो आपका किससे भीगता है, ऑयल से, जबकि इंप्योरिटी है वो किससे भीगती है आपके पानी से। तो ये सल्फाइड और के लिए काम में लिया जाता है मेनली, तो ये आपका जिंक सल्फाइड, तो आपका इसमें कौन सा आ जाएगा, सेकंड।
फिर इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन, तो ये आपके एल्यूमिनियम बॉक्साइट का जब होल हेराल्ड प्रोसेस से रिडक्शन किया जाता है तो ये विधि काम में ली जाती है, तो आपका इसके लिए थर्ड बिल्कुल सही है। नेक्स्ट जॉन रिफाइनिंग, इससे अल्ट्रा प्योर मेटल मिलती है और ये मेनली सेमीकंडक्टर्स के लिए यूज होती है, जैसे कि आपके सिलिकॉन हो गया, गैलियम हो गया, जर्मेनियम हो गया, तो ये लो अल्ट्रा प्योर जर्मेनियम, तो इसके आ जाएगा फर्स्ट। कौन सा मैच हो रहा है? फोर्थ, सेकंड, थर्ड, ये आपका फोर्थ आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले अपन। Correct order of boiling point of fifth A group hydrides. तो सिंपल सी चीज है, ये आपके कोवेलेंट है। जब भी कोवेलेंट मॉलिक्यूल आ जाए, और कोवेलेंट भी किस टाइप के, नॉन मेटल, नॉन मेटल के, तो उनके अंदर जो फिजिकल प्रॉपर्टीज होती है लाइक बॉइलिंग पॉइंट या बॉइलिंग, बॉइलिंग पॉइंट हो गया या मेल्टिंग पॉइंट हो गया, ये फिजिकल बॉन्ड पे डिपेंड करते हैं। और आपको पता है फिजिकल बॉन्ड बोले तो अब ये बीपी, ये फिजिकल करेक्टर है, तो फिजिकल बॉन्ड तो ये डिपेंड करेगा किस पर, वांडरवाल फोर्स पर। Van der Waals force directly proportional to होता है मॉलिक्यूलर वेट के। तो आपको पता है N H three, P H three, A S H three, S B H three और B I H three bismuthine. तो इधर चल रहे हैं तो क्या हो रहा है, मॉलिक्यूलर वेट कंटिन्यूअसली इंक्रीज हो रहा है। मॉलिक्यूलर वेट इंक्रीज होने का मतलब है यहां पर आप जा रहे हैं तो क्या हो रहा है, वंडरवाल फोर्स बढ़ रहे हैं। वंडरवाल फोर्स बढ़ने का मतलब बीपीएमपी भी बढ़ रहे हैं, तो ये ऑर्डर आ जाएगा बीपीएमपी का। लेकिन ये एन एच थ्री, इसमें हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड की जो स्ट्रेंथ होती है वो वंडरवाल फोर्स से ज्यादा होती है। हाँ, हालांकि इसका जो एच बॉन्ड होता है वीक होता है, तो मैं बॉइलिंग पॉइंट थोड़ा इंक्रीज होगा लेकिन ज्यादा भी नहीं होगा, तो आप इसको यहाँ पे शिफ्ट कर दीजिएगा। तो देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन मैच होता है। सबसे ज्यादा तो बी I S three, फिर एस बी एस थ्री, फिर आ गया आपका अमोनिया, फिर ये, ये एच बॉन्डिंग की वजह से यहाँ आ चुका है। और जब मेल्टिंग पॉइंट की बात आए तो सबसे लास्ट में पहुंच जाएगा ये, क्योंकि मेल्टिंग पॉइंट होता है वो फिजिकल बॉन्ड के साथ साथ आपका पैकिंग पे भी डिपेंड करता है। बॉन्ड स्ट्रेंथ के साथ साथ किस पे डिपेंड करता है, पैकिंग स्ट्रेंथ पे। Next, which one of following complex show optical isomerism. आप हमेशा याद रखो बाइडेंटिकल लिगेंड आ गया, सिमेट्रिकल हो चाहे अनसिमेट्रिकल, तो पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है आपके ओआई देने की। क्लियर। अब इसमें जैसे ये ट्रांस वाला है तो ट्रांस वाला तो ओआई देगा नहीं। आप इसका अगर स्ट्रक्चर बनाना चाहे तो ये इस प्रकार का कॉम्प्लेक्स हो गया, इथिलीन डाइएमीन आपका सिमेट्रिकल बाइडेंटेड है और ये बी टू मान लो सी एल टू को, इस प्रकार का कॉम्प्लेक्स है। तो इसमें अगर देखा जाए इसका ट्रांस अगर आप बनाना चाहें तो ये सी एल, ये सी एल मतलब बी बी, ये आपका ई एन और ये आपका ई एन। तो यहाँ पे क्या होगा, ये रही प्लेन ऑफ सिमेट्री है, प्लेन ऑफ सिमेट्री है तो ये ओ आई नहीं दे सकता। फिर ये आपका ओ आई नहीं देगा, M A four B two type का है, ये आपका M A three B three type का है, ओ आई नहीं देगा, ये दे देगा आपका सिस, ये सेम है, M A A two B two type का है, सिस वाला बिल्कुल दे देगा, आप यूं समझे। ये आपका इथाइलिन डाइएमीन हो गया, ये सिस आइसोमर हो गया। अब इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है, अपने को लगता है कि ये प्लेन ऑफ सिमेट्री बन जाएगा, लेकिन नहीं, ये बॉन्ड प्लेन के ऊपर है तो इसकी जो रिंग बनेगी वो ऊपर से बनेगी, और यहां पर ये बॉन्ड है प्लेन के नीचे तो इसकी रिंग आएगी वो नीचे की तरफ बनेगी। तो ये वाला प्लेन ऑफ सिमेट्री इसके अंदर नहीं होती है, तो ये ओ आई दे देगा। तो आपका आंसर करेक्ट कौन सा चला जाएगा, फोर्थ चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अपन, which of the following reaction is incorrect. ये तो आपको पता है, व्हाइट फॉस्फोरस से आपके S O two C L two से रिएक्शन करवाई जाती है तो पी सी एल फाइव बनता है, बिल्कुल करेक्ट है। ये व्हाइट फॉस्फोरस की S O C L two से करवाई जाती है तो पी सी एल थ्री बन जाता है, साथ में एच टू सी एल टू। इस प्रोडक्ट का आपको खास तौर से ध्यान रखना है जब पी सी एल थ्री बनता है, क्लियर। तो ये भी करेक्ट है, आपको तो इनकरेक्ट ढूंढना है ना। यहां पे देखा जाए पी एस थ्री फॉस्फाइन से रिएक्शन करते हैं तो कॉपर फॉस्फाइड बनता है आपका, ये भी आपका करेक्ट रिएक्शन है। यहां पे बात करें पीओसीएल थ्री, तो पीओसीएल थ्री में ऑक्सीडेशन स्टेट देखो इसकी कितनी है, प्लस फाइव। तो याद रखें हाइड्रोलाइसिस में हमेशा जो प्रोडक्ट बनता है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट सेम होती है जो आपके रिएक्टेंट की होती है। हाइड्रोलाइसिस प्रोसेस में ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज नहीं होती है जनरली, क्योंकि हाइड्रोलाइसिस कोई रेडॉक्स रिएक्शन है नहीं है। तो ऐसे में यहाँ पे जो प्रोडक्ट बन रहा है वो तो प्लस थ्री का बन गया, इसका जब हाइड्रोलाइसिस किया जाता है तो प्रोडक्ट बनता है एच थ्री पी ओ फोर। तो आपका इनकरेक्ट कौन सा हो गया, फोर्थ वाला। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, फोर्थ करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलें बेटा। अब देखिएगा, an electron is in one of the three D orbitals. एक इलेक्ट्रॉन है वो किसमें है, थ्री डी ऑर्बिटल्स में। What are the possible value of N L M. N बोले तो principal quantum number, L azimuthal quantum number और आपका एम मैग्नेटिक क्वांटम नंबर। तो डी में है, तो डी में होने का मतलब है थ्री डी में है, थ्री डी में है तो एन की वैल्यू तो हो गई थ्री, सोचने की जरूरत नहीं है। डी आ गया तो एल की वैल्यू टू। अब एम की वैल्यू जो होती है वो कहां कर होती है, minus L zero to plus L तक चलती है। तो आ जाइए minus two minus one zero plus one plus two, सभी पॉसिबल वैल्यूज है। तो आपका कौन सा आंसर हो जाएगा इसमें, थर्ड हो जाएगा। Next, the correct order of hybridization of the central atom in the following species. Ammonia, इसमें एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होगा, इसकी टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होती है। शेप की बात करें तो पिरामिडल शेप होती है इसकी।
यहां पे बात करें तो यहां पर देखो प्लेटिनम, प्लेटिनम के पास वीक फील्ड लिगेंड भी स्ट्रॉन्ग फील्ड मिल जाता है और स्ट्रॉन्ग फील्ड बन जाता है तो पेयरिंग हो जाएगी, इस वजह से लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनेगा, बोले तो डीएसपी2 हाइब्रिडाइजेशन होगा आपका, क्या होगा डीएसपी2। PCl5 आ गया तो PCl5 solid देता, तो PCl5 अगर सॉलिड देता तो आपका ये PCl4 plus और PCl6 minus की फॉर्म में होता, तो ऐसे में इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 और इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3d2 हो जाता, लेकिन यहाँ पे कुछ दिया नहीं है, सॉलिड की बात की नहीं है, तो ऐसे में आप इसका रेगुलर हाइब्रिडाइजेशन ही देखिए जो कितना होगा sp3d। और BCl3 की बात करें तो बोरॉन का हाइब्रिडाइजेशन यहाँ कितना आएगा sp3, तो अपना आंसर हो जाएगा sp3 dsp2, sp3d और sp2। ए, एक मिनट, ये sp2 हो गया, सॉरी, BCl3, तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसके, तीन ये, थ्री सिक्स डिवाइड बाई टू, तो स्टेरिक नंबर थ्री आ गया, तो इसका मतलब इसका हाइब्रिडाइजेशन आपका कितना आ जाना है sp2, तो आपका आंसर आ जाएगा sp3, sp3, sp3 dsp2, sp3 dsp2, फिर आपका sp3d, sp3d और ये sp2, मतलब सेकंड करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next, which one of the following pair of species have the same bond order. चलो आज आपको बता ही देते हैं, एक इसको तो अलग कर देना CO plus, ये तो है एक्सेप्शन, इसका तो बॉन्ड ऑर्डर थ्री से भी ज्यादा हो जाएगा, देखा जाए तो इसको 3.5 बोल दिया जाता है, लेकिन बोलना थोड़ा गलत होता है, अपन ये कह सकते हैं थ्री से बढ़ जाएगा इसका बॉन्ड ऑर्डर, क्योंकि यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन निकलता है कार्बन मोनोऑक्साइड से या कार्बोनाइल से, वो एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल से निकल जाता है। क्लियर। अब यहाँ पे बात करें जिन स्पीसीज में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम होते हैं, डायएटॉमिक स्पीसीज की बात कर रहा हूं, जिन डायएटॉमिक स्पीसीज में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम होते हैं उनका बॉन्ड ऑर्डर भी सेम होगा, उनकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी भी सेम होगी। तो आप यहां पे देखिए कार्बन के पास सिक्स है और सेवन इलेक्ट्रॉन किसके पास है, नाइट्रोजन के पास, थर्टीन, एक गेन कर लिया फोर्टीन, और यहां पे भी एट और सिक्स फोर्टीन, तो ये आपकी hundred percent same bond order रखेंगे। इसका भी बॉन्ड ऑर्डर थ्री होता है, इसका भी बॉन्ड ऑर्डर थ्री होता है, आप एमओटी अप्लाई करके इसका निकाल सकते हैं। Next question, froth flotation process is based on. मैंने थोड़ी देर पहले ही बात की थी, फ्रॉथ फ्लोटेशन मेथड होता है वो एड्जॉर्प्शन थ्योरी पे डिपेंड करता है, या अपन ये कह सकते हैं और की जो वेटिंग नेचर होती है, भीग-, भीगने की जो प्रवृत्ति होती है उस पर डिपेंड करता है। आपको पता है एस का है वो तो भीगेगा किसमें, ऑयल में, तो वो तो फ्रॉथ बना लेगा, और आपकी जो इंप्योरिटी है वो किसमें डिजोल्व हो जाती है, आपके वाटर में, तो आपका ये आ जाएगा वेटिंग नेचर। आपका कौन सा आंसर चला जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट की बात करें, Considering the element fluorine, chlorine, oxygen and sulfur, the correct order of their electron affinities. चलो आज आपको इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का बिल्कुल एकदम शानदार रामबाण इलाज देते हैं, इधर ध्यान दें। 14, 15 और ये मेनली 15, 16, 17 में पूछती है, ये लो इतना याद रखो, क्लियर। तो ये आपका कौन आ गया, नाइट्रोजन, फास्फोरस। यहां कौन आ गया आपका, ऑक्सीजन, सल्फर, फ्लोरीन और ये आपका आ गया क्लोरीन। याद रखें सेकंड पीरियड से ज्यादा थर्ड पीरियड की होती है ये लो। उसके बाद में उल्टा एन बना दे, ये आ गया उल्टा एन। तो सबसे कम नाइट्रोजन, फिर फास्फोरस, फिर ऑक्सीजन, फिर सल्फर, फिर फ्लोरीन, फिर क्लोरीन। आपको तो फिर भी ये इतना ही पूछा है। तो सबसे कम तो रहेगी ऑक्सीजन, उससे ज्यादा सल्फर, सल्फर से ज्यादा फ्लोरीन, फ्लोरीन से ज्यादा क्लोरीन। आपका कौन सा आ जाएगा, थर्ड। अगर यही ईएन का ऑर्डर पूछता है तो उल्टा जेड बना दिया करो। कैसे, जैसे आपको कह दे 15 और 16 ग्रुप में बात कर रहा है, नाइट्रोजन, फास्फोरस, ऑक्सीजन और सल्फर, तो उल्टा जेड का मतलब है ये, इस, ये इधर जाने पे एल टू आर जाने पर बढ़ती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, और फिर ये उल्टा जेड, तो फास्फोरस, फिर सल्फर, फिर नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन, ये ई एन का। तो जब भी ई एन पूछे उल्टा जेड बना दो, और जब भी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पूछे उल्टा एन बना दो। मामला सेट हो गया आपका ये। Next, which of the following statement are correct, कौन सा स्टेटमेंट है जो करेक्ट है, देख लेते हैं। Hydration energy of strontium ion is greater than the beryllium, नहीं भाई, आपको पता है हाइड्रेशन एनर्जी साइज के इनवर्सली चलता है, तो साइज इसकी कम है तो इसकी ज्यादा होगी हाइड्रेशन एनर्जी। फर्स्ट स्टेटमेंट तो यहां कंप्लीटली रॉन्ग है। Calcium carbonate decompose at high temperature than barium carbonate, इसका मतलब ये कहना चाह रहा है ये मुश्किल से टूट रहा है, इसका मतलब इसकी थर्मल स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, नहीं, इनकी थर्मल स्टेबिलिटी आयनिक पोटेंशियल से देखी जाती है, और आयनिक पोटेंशियल से इनवर्सली होती है, इनकी टीएस होती है वो आयनिक पोटेंशियल इनवर्स होती है। इसका मतलब ये आपका क्या आ जाएगा, चार्ज अपॉन साइज, जिसकी साइज ज्यादा होगी उसकी थर्मल स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, तो बेरियम लार्ज साइज का है तो इसकी थर्मल स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, ये बात भी गलत होगी। Barium hydroxide is stronger base than magnesium, बिल्कुल सही है, नीचे जाने पर आपका आयनाइजेशन एनर्जी इंक्रीज होती है तो उनकी आपकी क्या हो जाएगी, बेसिक स्ट्रेंथ नीचे जाने पर down the group ionization energy decrease होती है। आप इसको यूं कर लीजिए, एक मिनट याद रखें, ऑक्साइड और हाइड्रोक्साइड उनकी बेसिक स्ट्रेंथ देखनी हो, किसके, मेटेलिक ऑक्साइड की और मेटेलिक हाइड्रोक्साइड की बेसिक स्ट्रेंथ अगर आपको देखनी है तो आप कह दीजिए कि आई ई से उल्टे चलेंगे।
पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट से भी उल्टे चलेंगे। तो आपको पता है down the group ionization energy कम होती है तो बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ेगी, तो इससे ज्यादा बेसिक स्ट्रेंथ किसकी होगी, ये, तो ये सही हो गया। सॉल्युबिलिटी की बात है तो आप याद रखें सल्फेट की सॉल्युबिलिटी सेकेंड डे में नीचे जाने पर क्या होती है, डिक्रीज। क्यों? हाइड्रेशन एनर्जी रैपिडली डिक्रीज होता है जबकि लैटिस एनर्जी स्लाइटली डिक्रीज होता है। तो ऐसे में सिर्फ बेरिलियम सल्फेट और मैग्नीशियम सल्फेट ये दो सोल्यूबल होते हैं, बाकी आगे वाले तो इनसोल्यूबल हो जाते हैं। तो ये कह रहा है strontium sulphate is less soluble, बिल्कुल सही बात है, कैल्शियम सल्फेट से कम ही सोल्यूबल होगा ये। तो ये तो थर्ड और फोर्थ, तो आपका आंसर कौन सा आ जाएगा, first. Next, basic character of fifth hydride में बेसिक करेक्टर बताने तो याद रखें लुईस बेसिक स्ट्रेंथ जो होती है वो लोन पेयर डेंसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होती है और लोन पेयर डेंसिटी साइज से उल्टा चलती है। तो देखो साइज नीचे जाने पर नाइट्रोजन से बढ़ा फॉस्फोरस, फॉस्फोरस आर्सेनिक, आर्सेनिक से बढ़ा एंटीमनी, तो इनकी साइज बढ़ रही है तो लोन पेयर डेंसिटी कम हो रही है, लोन पेयर डेंसिटी कम हो रही है तो लुईस बेसिक स्ट्रेंथ भी कम हो रही है क्योंकि लोन पेयर की डोनेटिंग नेचर कम हो जाएगी। तो आपका यहाँ पे फर्स्ट ही आंसर हो जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट, नेक्स्ट अपने क्वेश्चन देख लेते हैं। ये लो, which of the following carbonyls will have the strongest CO bonds, strongest CO bond. तो याद रखो मेटल और कार्बोनाइल में जब बॉन्डिंग होती है तो यहाँ ट्रिपल बॉन्ड होता है, ये इसको लोन पेयर देता है, लेकिन इसके फुल फिल डी ऑर्बिटल इसके वेकेंट पाई स्टार में वापस से दे देते हैं, जिस वजह से ये एक बॉन्ड हट जाता है। तो यहाँ का बॉन्ड ऑर्डर कम हो जाएगा तो बॉन्ड लेंथ बढ़ जाएगी, बॉन्ड लेंथ बढ़ने का मतलब है बॉन्ड स्ट्रेंथ कम हो जाएगी। और याद रखिए इस फिनोमिनन को सिनर्जिक इफेक्ट कहा जाता है। एनायनिक कॉम्प्लेक्स में सिनर्जिक इफेक्ट ज्यादा होता है, तो कैटायनिक में कम हो गया, इसका मतलब है इसमें सिनर्जिक इफेक्ट सबसे कम है। सिनर्जिक इफेक्ट कम है तो बैक डोनेशन कम होगा, बैक डोनेशन कम होगा तो यहाँ की बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा डिक्रीज नहीं होगी, तो बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बना रहेगा। तो आपका कौन सा रहेगा? और कहते थे सीओ बॉन्ड लेंथ मैक्सिमम कहाँ होगी, तो जहां सिनर्जिक इफेक्ट ज्यादा है तो सिनर्जिक एनायनिक में ज्यादा होता है, तो क्या हो जाता, done. Next, which of the following halide is least stable and has doubtful existence. बिल्कुल सही बात है, आपको पता है इनर्ट पेयर इफेक्ट की वजह से ये प्लस फोर में कम स्टेबल होता है, ये आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बन जाता है और आयोडाइड आपका रिड्यूसिंग एजेंट होता है, तो यहाँ रेडॉक्स रिएक्शन हो जाएगी, ये P B I two plus I two में टूट जाएगा, तो आपका कौन सा आंसर हो जाएगा, फोर्थ आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन।
An element with a configuration one S two, two S two, two P six, three S two, three P five will form a compound of highest ionic character. तो इसको देख के पता चल रहा है हेलोजन है, हेलोजन में कौन सा ये क्लोरीन है। तो याद रखें सबसे Best आयनिक बॉन्ड देखने को मिलता है फर्स्ट ए और सेवंथ के पास। तो फर्स्ट ए का ये आ गया कि नहीं आ गया, और नीचे जाने पर आयनाइजेशन एनर्जी कम होती है, तो केटाइन जितना ज्यादा लार्ज साइज का होगा वो उतना ही ज्यादा आयनिक करेक्टर रखेगा। तो इनमें सबसे लार्ज केटाइन ये हो गया, ये तो बनाएगा नहीं, इनर्ट गैस हो गई। ये डी वाले होते हैं, इनके आयनिक करेक्टर की बजाय कोवेलेंट करेक्टर ज्यादा कंसीडर करेंगे। अब ये दोनों बनाएंगे आयनिक, लेकिन इससे लार्ज ये है तो इसकी आयनाइजेशन एनर्जी कम होगी। Third, next, KMnO4, potassium permanganate and potassium dichromate are strong oxidizing agent. Which of the following not correct about their oxidizing nature? देख लेते हैं। In acidic medium permanganate ion oxidize oxalate ion into carb, बिल्कुल सही है, ऑक्सलेट को CO2 में ऑक्सीडाइज करता है, ये बात तो करेक्ट है, आपको इनकरेक्ट देखना है। यहाँ पे देखिए खास तौर से इन क्वेश्चनों में ये ध्यान रखना है, करेक्ट पूछा है या नॉन करेक्ट पूछा है, not correct वाले कंफ्यूज कर जाते हैं, तो क्वेश्चन को अच्छे से रीड करना। Dichromate ion oxidize iodide ion into iodine, बिल्कुल डाइक्रोमेट आयोडाइड को I2 में चेंज कर देता है, तो ये भी सही है। In weak basic medium, weak basic medium में जब भी बात करें तो परमैंगनेट आयन होता है वो चला जाता है MnO2 में, तो परमैंगनेट और आयोडीन को IO3 minus में ले जाता है, ये भी बिल्कुल सही बात है। Dichromate ion oxidize sulphur into hydrogen, अरे यहां पे अगर देखें सल्फाइड को, सल्फर को अगर सल्फाइड में लेके गया, जैसे हाइड्रोजन सल्फाइड में ले गया मान लो, तो ये तो जीरो से माइनस टू में गया, इसका तो रिडक्शन करवा दिया, ये बात कतई सही नहीं है। तो आपका कौन सा आंसर हो जाएगा, फोर्थ, इनकरेक्ट। ये अपना लास्ट क्वेश्चन है इनऑर्गेनिक का। Write IUPAC name of एक कॉम्प्लेक्स दिया है, आईयूपीएसी नेम बताना है। Cation return first and then anion. Cation की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालें, यहाँ पे ये है, इसकी ऑक्सीडेशन अगर निकालने पे आए अपन तो यहाँ पर ये आपका आ गया डाईमिथाइल ग्लाई ऑक्सिम, ये सल्फेट है, तो इसकी मान लो x, इसकी कितनी हो गई जीरो, ये थ्री टू या सिक्स, ये दो है ना, टू लगा हुआ है, तो two x is equal to zero, then x is equal to plus three, तो ये प्लस थ्री में है। फिर इसका नाम अगर लिगेंड के नाम में पहले से ही बाई डाई ट्राई हो तो उनकी नंबर को शो करने के लिए बिस ट्रिस टेट्राकिस जैसे वर्ड यूज करते हैं। तो आपको पता है ये एथेन वन टू डाइएमीन है, तो इसके नाम में पहले से ही डाई आ गया, तो इसकी नंबर कितनी है थ्री, इसको शो करने के लिए ट्रिस काम मिलेंगे, तो ट्रिस से ये तीन चल रहे हैं, तो ये तो गया। फिर tris ethane one two diamine, सही बात है, ethane one two diamine, cobalt oxidation state बिल्कुल थर्ड है, तो ये सही हो गया। अब ये, ये भी गया ऑक्सीडेशन स्टेट से। फिर लास्ट में क्या है सल्फेट, तो नंबर ऑफ आयन कभी शो नहीं करते, सल्फेट ही लिखा जाएगा, इसमें मिस्टेक क्या कर दी, ट्राई सल्फेट लिख दिया। नंबर ऑफ आयन कभी भी शो नहीं किए जाते, वो कॉम्प्लेक्स के हो चाहे काउंटर आयन के हो। क्लियर।
तो ये बात थी पेपर की। I hope सबका अच्छे से गया होगा। आप CLC के दंगल के साथ बने रहिए, पूरा एग्जाम ओरिएंट आपका पेपर होगा और इसमें कोशिश यही करें ज्यादा से ज्यादा नेगेटिव को मिनिमाइज करने की। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट पेपर में। ओके, thank you, जय CLC।
Dear students, myself Dinesh Dadhich, team chemistry CLC। CLC की दंगल टेस्ट सीरीज जो NEET ओरिएंटेड एनसीईआरटी बेस्ड और NEET में रैंक इंप्रूवमेंट और सिलेक्शन के लिए वरदान साबित होती है। तो हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Question number 63, the number of molecule in one drop of 0.18 ml of water, density of water is 1 gram per ml. Dear students, <clears throat> uh, mass of water m is equal to dV, d हो गया 1 ग्राम पर ml, V हो गया अपने पास 0.18 ml, ये अपने पास आ गया 0.18 ग्राम। अगर नंबर ऑफ मोल कैलकुलेट करने हैं तो अपने पास नंबर ऑफ मोल्स जो होंगे, नंबर ऑफ मोल ये हो जाएंगे अपने पास 0.18 gram divided by molar mass 18, 0.01 mole. 0.01 mole means, uh, number of H2O molecule, number of H2O molecules, H2O molecules 6.02 into 10 to power 23 into 0.01. तो नंबर ऑफ H2O molecule हो गया 6.02 into 10 to power 21 molecules. तो अपने पास कौन सा आंसर हो जाएगा? Number of molecules 6.02 into 10 to power 21 molecules. Next, the term of the correction of attractive force present in the real gas in the van der Waals equation. जो van der Waals equations होती है, van der Waals equation P plus n square A upon V square V minus NB is equal to nRT. यहां जो फोर्स ऑफ अट्रैक्टिव को रिप्रेजेंट करता है वो फोर्स ऑफ अट्रैक्टिव को रिप्रेजेंट करता है ये वाला। तो ये वाला कौन सा टर्म हो गया अपने पास? N square A upon V square. कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो रहा है अपने पास? सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो रहा है। तो अट्रैक्टिव फोर्स को रिप्रेजेंट करने वाला फोर्स ये हो जाएगा। Okay, next, What is the correct sequence of the osmotic pressure of 0.01 m aqueous solution? Dear students, जो colligative properties है also depend on the particle obtained from the solutes. There is aluminium sulfate Al2SO4 का होल थ्राइस, अपने पास ये टूटेगा two L plus three plus three S O four minus two. Number of particles जो मिलेंगे वो 5 पार्टिकल्स मिलेंगे। अपने पास K three P O four, K three P O four, ये डिसोसिएट होगा three K plus plus P O four minus three, P O four minus three, three और वन फोर, फोर पार्टिकल में डिसोसिएट हो जाएगा। B A C L two है अपने पास B A plus two plus two C L minus, ये डिसोसिएट होगा 3 पार्टिकल्स में। और यूरिया, यूरिया अपने पास नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, नॉन इलेक्ट्रोलाइट है तो कितना पार्टिकल रहेगा, 1 पार्टिकल्स। नंबर ऑफ पार्टिकल्स सबसे हाईएस्ट होंगे Al2SO4 का होल थ्राइस, तो इसका ऑस्मोटिक प्रेशर भी क्या होगा, हाईएस्ट होगा, क्योंकि टोटल जो कंसंट्रेशन इसकी 0.05 एम अपनी हो जाएगी, इसकी 0.04 एम, इसकी 0.03 एम, इसकी 0.01 एम। आई के साथ आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आईसी की वैल्यू ये आ जाएगी। ये वैल्यू जिसके लिए हाईएस्ट होगी ऑस्मोटिक प्रेशर उसका हाईएस्ट होगा। तो सबसे हाईएस्ट किसका, एल्यूमिनियम ए वाले का, फिर पाई वन, फिर इसका क्या हो जाएगा पाई टू, फिर पाई थ्री और पाई फोर। तो कौन सा आंसर हो गया, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो गया। Okay dear students, next, the equilibrium constant for the dissociation of the various oxide of an element A are given at constant temperature. The stability of the oxides, oxide की स्टेबिलिटी के ऑर्डर में अरेंज करना। डियर स्टूडेंट्स, जो यहां गिवन है अपने पास, ये डिसोसिएशन के लिए अपने पास इक्विलिब्रियम कांस्टेंट गिवन है, अलग अलग के लिए डिसोसिएशन के लिए इक्विलिब्रियम कांस्टेंट गिवन है, means those are the unstability constant. और स्टेबिलिटी कांस्टेंट के लिए बात करते हैं तो अनस्टेबिलिटी कांस्टेंट जिसका सबसे कम होगा वो वाला सबसे ज्यादा स्टेबल होगा। तो सबसे कम किसके लिए हो गया, आ, वो इसके लिए, तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी फर्स्ट इसकी होगी, सेकंड नंबर स्टेबिलिटी सेकंड वाले की होगी, थर्ड नंबर स्टेबिलिटी इसकी होगी, और फोर्थ स्टेबल किसकी होगी, फिफ्थ की, क्योंकि अनस्टेबिलिटी कांस्टेंट गिवन है अपने पास। तो सबसे ज्यादा स्टेबल अपने पास 1, कौन सा, A two, A O two, A O two कहां पे, ये ओ टू, और किसी में ए ओ टू सबसे ज्यादा स्टेबल। उसके बाद सेकंड ए ओ, तो ए ओ ये हो गया, उसके बाद सेकंड, उसके बाद थर्ड स्टेबिलिटी A two O, A two O और फोर्थ स्टेबिलिटी ए टू ओ फाइव। तो स्टेबिलिटी का ऑर्डर ये हो गया। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया? फर्स्ट वाला ऑप्शन करेक्ट हो गया। Okay, in an adiabatic process no transfer of heat take between the system and surrounding. Adiabatic process में सिस्टम और सराउंडिंग के बिटवीन कोई भी हीट का ट्रांसफर नहीं होता है। Choose the correct statement option for the free expansion of the an ideal gas under adiabatic condition. एक आइडियल गैस एडियाबैटिक कंडीशन से हीट का ट्रांसफर नहीं हो रहा है, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? डी स्टूडेंट्स, फ्री एक्सपांशन है तो पी एक्सटर्नल कितना हो गया? जीरो हो गया। पी एक्सटर्नल जीरो है तो W इज इक्वल टू क्या होता है? पी एक्सटर्नल डीवी। तो पी एक्सटर्नल जीरो हो गया तो W कितना हो गया? जीरो हो गया। W कितना रहेगा? जीरो रहेगा। ओके, नेक्स्ट अपने पास एडियाबैटिक कंडीशन है तो Q इक्वल टू कितना हो गया? जीरो हो गया। Q भी क्या हो गया? जीरो हो गया। और फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स क्या कहता है? D is equal to Q plus W। D is equal to Q plus W। Q भी जीरो, W भी जीरो, तो D भी कितना हो गया? जीरो हो गया। और आइडियल गैस के लिए जो इंटरनल एनर्जी है किसका फंक्शन है? टेम्परेचर का। तो D जीरो हो गया तो अपने पास T डेल्टा T भी क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया? थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो गया। Okay, next, the half cell reduction potential of the hydrogen electrode at pH 10 will be. Reduction potential की बात कर रहा है, means H plus gain one electron and convert into the half of half of H2। और नर्स्ट इक्वेशन अगर अप्लाई करते हैं तो नर्स्ट इक्वेशन होती है E cell equal to E naught of cell minus zero point zero five nine one divided by N log product upon reactant, log product upon reactant. E cell equal to hydrogen electrode है तो ई नॉट ऑफ सेल कितना हो गया? जीरो हो गया। तो ई नॉट ऑफ सेल कितना हो गया? जीरो हो गया। तो ये अपने पास हो गया zero point minus zero point zero five nine one divided by one log P H two, कुछ नहीं गया तो हाइड्रोजन का प्रेशर कितना है? वन, और ये क्या हो गया? Upon one upon H plus, one upon H plus. Okay dear students, तो हमने यहां लिखा ई सेल इक्वल टू अपने पास हो गया E cell equal to Minus zero point zero five nine one और H plus minus H plus तो लॉग H plus pH आ गया, अपने पास पीएच आ गया। पीएच की वैल्यू कितनी रखी 10, तो अपने पास क्या हो गया E cell equal to minus zero point five nine volt हो गया। ओके स्टूडेंट्स, कौन सा आंसर करेक्ट है? सेकंड वाला ऑप्शन करेक्ट हो गया। MnO4 oxidize H2O2 to O2 in acidic medium. MnO4 H2O2 X MnO. Coefficient X, Y and Z are respectively. MnO4 minus है, MnO4 minus H2O2 के साथ रिएक्ट कर रहा है इन एसिडिक मीडियम, तो अपने पास ये Mn plus two plus O2 plus H2O में कन्वर्ट हो रहा है। तो ये कोफिशिएंट है X, Y और Z coefficient क्या होंगे। डी स्टूडेंट्स इन्हें चेक करते हैं। यहां ऑक्सीडेशन स्टेट में चेंज कितना है Mn, यहां ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस सेवन, प्लस सेवन से प्लस टू कितना हो गया, चेंज हो गया फाइव का। यहां ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है माइनस वन, कितना हो गया जीरो, कितने का चेंज हो गया टू का। तो ये यहां टू लगा दिया और यहां फाइव। ऑक्सीडेशन मेथड से सोल्व करते हैं। Mn का कोफिशिएंट आ जाएगा टू, H2O2 किससे, O2 किससे प्रोड्यूस होगा H2O2 से, तो ये कोफिशिएंट कितना होगा फाइव। ठीक है, अब ऑक्सीजन को बैलेंस करते हैं। ऑक्सीजन फाइव O2 balance हो गया, कितने ऑक्सीजन रिमेनिंग रहे एट एच ओ रिमेनिंग रहे, फोर ओ टू, तो ये हो गया अपने पास एट एच टू। H plus कितने हो जाएंगे अपने पास, कितने हो गए सिक्स एच प्लस। तो डियर स्टूडेंट कोफिशिएंट क्या क्या हो गए, एक कोफिशिएंट x की वैल्यू तो हो गई टू, y की वैल्यू कितनी हो गई, y की वैल्यू अपने पास होगी फाइव और z की वैल्यू कितनी होगी सिक्स। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, थर्ड ऑप्शन अपने पास करेक्ट ऑप्शन हो गया। Okay, in FCC crystalline arrangement of the X atom, Y atom occupies the half of tetrahedral void and Z atom occupied the octahedral void. Suggest the formula of the lattice. FCC X का अरेंजमेंट FCC है, X का अरेंजमेंट FCC है, मींस FCC है तो X कहां हो गया, corner plus corner plus face centre, face centre. Corner कितने थे eight, one by eight plus six into one by two, total कितने एटम हो गए फोर एटम हो गए। अब Y Y कहां अरेंज्ड है? Y at the half of tetrahedral void. Dear students, tetrahedral void से twice of the number of atom होती है, but half of tetrahedral void means Y कितना हो गया? 4 हो गया। Z octahedral void, Z सारे के सारे ऑक्टाहेड्रल वॉइड में है, ये टेट्राहेड्रल, टेट्राहेड्रल वॉइड और ये क्या इसमें होगी? ऑक्टाहेड्रल वॉइड। तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड में है तो ये कितना हो गया? 4 ही हो गया। तो फॉर्मूला क्या हो गया? एक्स, वाई और जेड, 4, 4 और 4। इंपेरिकल फॉर्मूला बनाएंगे क्या हो जाएगा? एक्स, वाई और जेड। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? अपने पास फर्स्ट वाला ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो गया। Okay the students, ratio of the time taken for the completion for the 99% and the 99% first order reactions. एक बार 99.9% हो रही है, एक बार फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शंस 90% कंप्लीट हो रही है। तो डियर स्टूडेंट्स, हम लोग कह रहे हैं KT is equal to KT first order reactions के लिए लगाते हैं तो 2.303 log A upon A minus X। हम लोग कह रहे हैं के टी 99.9%, तो ये हो गया अपने पास 2.303 log परसेंटेज है तो 100 अपॉन 100 माइनस 99.9, तो के टी 99.9% बराबर हो गया 2.303 log, अ, 1000 आएगा और log 1000 की वैल्यू हो जाएगी 3। अगर इसे 99% के लिए सोल्व करें तो के टी 99% इक्वल टू हो गया अपने पास 2.303 log 100 upon 100 minus 99, तो के टी 99% इक्वल टू अपने पास हो गया 2.303 इंटू ये आएगा 1 log 1 की log 100 की वैल्यू 2, तो अपने पास के, अ, अपने पास टी 99% पॉइंट नाइन परसेंट अपॉन टी 99% कितना हो गया अपने पास three by two, three by two. कौन सा ऑप्शन है? फर्स्ट वाला अपने पास ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Okay, select the correct statement. The ionic crystal AgBr has Schottky defect. Ionic crystal AgBr है, शॉटकी डिफेक्ट भी होता है, फ्रेंकल डिफेक्ट भी होता है, तो स्टेटमेंट सही हो गया, शॉटकी डिफेक्ट तो प्रेजेंट होता ही है। The unit cell having crystal parameter A equal to B but not equal to C.
Alpha equal to beta equal to 90 and gamma equal to 120 is hexagonal. Hexagonal crystal structure होती है। Alpha A equal to not B equal to C होता है। Alpha equal to beta equal to 90 degree but gamma equal to 120 degree. Okay, the ionic compound having Frenkel defect, the ratio of R plus and R minus is I. Frenkel defect में केटाइन क्या होता है? स्मॉलर केटाइन होता है। केटाइन स्मॉलर हो जाएगा तो R plus upon R minus high की जगह क्या हो जाएगा? लो हो जाएगा। R plus upon R minus. The coordination number of Na plus ion in NaCl is 6। ये बिल्कुल क्या है? सही स्टेटमेंट है। तो कौन से स्टेटमेंट सही हो गए? ए, बी और डी स्टेटमेंट सही हो गई। Okay dear students, the activity of the radioactive sample decreases to one third of the original activity. The period of the 9 year after 9 year more than its activity. After 9 year more means पहले एक्टिविटी इसकी थी ए नोट, तो एक हाफ लाइफ के बाद इसकी कितनी होगी? ए नोट बाई 3। तो सेकेंड हाफ लाइफ के बाद ये 9 ईयर आफ्टर फिर मोर 9 ईयर एक्टिविटी कितनी हो जाएगी? A naught by half life कितना हो गया? 3 हो गया। तो ए नोट बाई कितनी हो जाएगी? 9 हो जाएगी। तो बिल्कुल करेक्ट हो गया। कितनी हो जाएगी? ए नोट बाई 9 हो जाएगी। Okay, next, boiling point of an azeotropic mixture of water and ethanol is less than the both water and ethanol. Water H2O और ethanol C2H5OH, इसको आपने मिक्स किया तो नॉन आइडियल सॉल्यूशन बना। नॉन आइडियल सॉल्यूशन में भी कैसा बन गया अपने पास? पॉजिटिव डेविएशन। पॉजिटिव डेविएशन क्यों बन गया? क्योंकि जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनेगी वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग वीक हाइड्रोजन बनेगी ड्यू टू the C2H5OH। कैसा पार्ट होगा ये? हाइड्रोफिलिक, हाइड्रोफोबिक। हाइड्रोफोबिक पार्ट होगा तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग पहले वाली हाइड्रोजन बॉन्डिंग से क्या हो जाएगी? वीक हो जाएगी। वीक हो जाएगी तो कैसा डेविएशन होगा? पॉजिटिव डेविएशन होगा। तो mixture will show negative deviation, wrong statement हो गया। पॉजिटिव डेविएशन करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। The will mixture show no deviation from the Raoult's law, incorrect statement हो गया। The mixture can not considered as a true solution. Dear student, true solution means, uh, जो कोलाइडल सॉल्यूशन में ट्रांस, uh, क्लासिफाइड करते हैं, true solution, colloidal solution and the suspense. तो इनका सॉल्यूशन तो कैसा होता है? ट्रू सॉल्यूशंस होता है। तो ये तो बात बिल्कुल सही है, इनकरेक्ट। तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट हो गया अपने पास? सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। Okay, An electrochemical cell, cell represent as the follow Al Al plus 3 Cl2 Cl minus में कन्वर्ट हो रहा है। Means dear students, Al convert into the Al plus 3 plus 3 electron, Cl2 gain 2 electron, gain 2 electron and convert into the 2Cl minus. ठीक है, दोनों इक्वेशन को ऐड करना, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इक्वल होने चाहिए। इसको कितने में मल्टीप्लाई कर दे, 2 से, इसको कितने से मल्टीप्लाई कर दे, 3 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो क्या हो गया, two Al plus three C L two equal to two Al plus three plus six C L negative. E cell equal to, next equation कहती है E cell equal to E naught of cell minus zero point zero five nine one upon N की वैल्यू कितनी होगी, 6 होगी। लॉग Al प्लस थ्री का स्क्वायर और Cl माइनस की पावर 6। तो dear students, E cell equal to E naught of cell कितना गिवन है, E naught of cell 3.02, 3.02 minus 0.01, 6 से मल्टीप्लाई पर 0.01 log 10 to power 0.1 concentration, तो 10 टू पावर माइनस 1 का स्क्वायर, और यहां भी 10 टू पावर माइनस 1 की पावर 6, कितना हो गया माइनस एट, तो 0.08, 3.02 माइनस माइनस प्लस 0.08 कितना हो गया 3.10 आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो गया। Next, following equilibrium is the established in 2 liter container with 1 mole of NH3. At equilibrium, the concentration of N2 is found with this M, degree of dissociation of NH3 at this temperature. So 2NH3 equal to N2 plus 3H2. Initially ये कितना था, 1 था, ये 0 और 0, 1 माइनस टू एक्स, ये कितना हो गया x और ये 3x। और कंसेंट्रेशन N2 की गिवन है, N2 की concentration means mole upon volume, x upon 2 equal to कितना हो गया 0.15 m, 0.15। तो x is equal to कितना हो गया 0.3। सिंपली लगा लें तो nx बराबर a अल्फा लगा देते हैं, तो n की वैल्यू कितनी हो गई टू, एक्स की वैल्यू कितनी होगी 0.3, ए ए की वैल्यू कितनी होगी 1। अल्फा कैलकुलेट करना, alpha is equal to 0.6 means alpha equal to कितना हो गया 60% अपने पास आंसर आ जाएगा। कितना परसेंट हो गया 60% हो गया। Okay, next, which of the following electrolyte is the more effective coagulation agent, coagulation for the ferric hydroxide? Dear students, ferric hydroxide sol कैसा होता है? फेरिक हाइड्रोक्साइड जो सोल होता है वो पॉजिटिवली चार्ज्ड सोल होता है। कैसा होता है? Positively charge. Coagulation के लिए कौन सा आयन यूटिलाइज होगा? Counter ion. Counter ion means negative ion include होगा। तो अपने को पास K four F E C N six है, ये किसमें डिसोसिएट होगा? Four K plus plus F E C N six minus four. जो एल्यूमिनियम सल्फेट जो आयोनाइज्ड होगा two L plus three plus three S O four minus two. जो कैल्शियम फॉस्फेट होगा C A three C A plus two plus two P O four minus two, और अपने पास C A plus two plus two C L minus. Counter ion में जितना चार्ज ज्यादा होगा नेगेटिव चार्ज, उतना ही उसकी कोगुलेशन पावर ज्यादा होगी, मोर इफेक्टिव होगा। किसमें काउंटर आयन में आयन सबसे ज्यादा चार्ज हुआ? इसमें। तो करेक्ट आंसर फर्स्ट हो जाएगा। Okay, next, a system absorb 500 joule heat and does 50 calorie work on surrounding. The change in internal energy of the system. Change in internal energy of the system. Dear students, delta first law of thermodynamics, delta E is equal to Q plus W. Q uh, absorb 500 heat, तो 500 heat क्या हो जाएगी? पॉजिटिव जूल में, minus and does the 50 calorie work on the surrounding, means negative हो गया वर्क, तो ये 50 कैलोरी है, तो ये हो गया माइनस फिफ्टी इंटू फोर पॉइंट टू। Dear students, इसे नेगेटिव किया तो delta E is equal to अपने पास आ गया 290 joule. Delta E is equal to plus आ रहा है तो plus 290 joule. Okay dear students, third option हो जाएगा। Okay dear students, best of luck for NEET exam पर NEET exam and JJ CLC.
नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक मिश्रा, टीम CLC. आज हम लोग दंगल पे बात करेंगे, दंगल Test Series for NEET 2022। ठीक है, इसमें जो मेरे सामने बैठे हैं भाई डॉक्टर CLC, आपके लिए एक बेहतर स्लॉग ओवर, जो लास्ट में क्रिकेट खेलते हैं ना, लास्ट के 10 ओवर कितनी तेजी से रन बनाए जाते हैं और वही मैच डिसाइड करता है, तो वही दंगल आपके सामने पेश है।
पहला question, the correct order of, the correct order of ease of dehydration of the following, निम्न में से निर्जलीकरण का सही क्रम होगा। ठीक है, डिहाइड्रेशन, प्रोडक्ट की स्टेबिलिटी, कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी आपको देखनी है। ठीक है, देखना इधर देखो बेटा, ये हो गया OH, यहां क्या हो गया plus, OH plus, OH plus, simple सी बात। और जब इसका माइनस एच प्लस करेंगे तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, ये बेंजीन, और स्टेबल हो गया, ये देखो ये हो गया, और इसमें सिंपल ये। कई बार दोनों को कंसीडर करना, यहां आपके लिए नॉर्मल क्वेश्चन है, सीधे कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी देख लो तो भी हो जाएगा। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, थ्री टू वन, कहां पे है, सेकंड। आंसर क्या हो बेटा, थ्री टू वन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही आराम से काम, एनसीईआरटी का फिर क्वेश्चन है, लाइन टू लाइन बात कर रहे हैं, सीधे बात, हाँ कुछ कनेक्ट करेंगे अपने, ये तो क्योंकि आप तक अधिक से अधिक बातें पहुंचा सकें इस वजह से। In given compound order of boiling point, carbonyl compound chapter में तो इसको हमने पूरे प्रॉपर कर लिया। इधर देखो, acid, alcohol, carbonyl, aldehyde, ketone वाली बात, कीटोन, एल्डिहाइड, फिर ईथर, फिर एल्केन, पूरी बात कर दी हमने। अब सुनो, यहां पे तीन दिए गए हैं, एल्कोहल दिया गया है, एल्डिहाइड, एसिड। सबसे अधिक कौन होगा, सबसे अधिक कौन होगा बेटा, एसिड, क्योंकि इसमें एसिड सबसे अधिक होगा, क्योंकि इसमें डाइमर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, डाइमर एच बॉन्डिंग। क्या होता है, डाइमर एच बॉन्डिंग, क्लियर। तो सबसे अधिक हो गया थर्ड, फिर एल्कोहल, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, और फिर देन एल्डिहाइड। तो three one two, acid, alcohol, aldehyde, three one two. आराम से बात को करेंगे, हो सकता है सीधे क्वेश्चन इसी में से आ जाए। ठीक है, increasing order of rate of HCN addition to compound A to D. सुन लो बेटा, carbonyl compound generally nucleophilic addition देता है। पहले aliphatic aldehyde, aromatic aldehyde, aliphatic ketone, aromatic ketone, clear. अब दोनों मान लो एल्डिहाइड है एलिफेटिक, तो हमें क्या देखना है, स्टेरिक हिंड्रेंस। जितना कम स्टेरिक हिंड्रेंस होगा रेट ऑफ रिएक्शन उतनी ही अधिक होगी। ठीक है, तो यहां देखते हैं सबसे अधिक हो जाएगा ए, फॉर्मेल्डिहाइड है ए, ए के बाद आपका अब कीटोन वाले हैं, कीटोन में देखो इसमें C S three, C S three, इसमें P H C O C S three, इसमें एरोमेटिक दोनों तरफ है, तो इधर हो गया बी, फिर सी और फिर डी। तो कौन सा हुआ? A B C D. Answer क्या हो गया? फोर। आराम से बातों को करेंगे, कोई नहीं, कोई जल्दीबाजी नहीं है। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, एच सी एन के साथ रिएक्शन याद है, पहला ही है कार्बोनिल कंपाउंड में, केमिकल रिएक्शन में एच सी एन ही दे रखा है, ठीक है, देख लो इसको आराम से। तो 76, 76 का क्या हो गया? फोर। क्वेश्चन देख लिया, concept aliphatic aldehyde, aromatic aldehyde, aliphatic ketone, aromatic ketone, ठीक है बाबू। जब JEE मेन में आसान आ रहा है ना, इसमें भी वैसे ही आएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट, एस एन वन का order, S N one, S N one क्या देखना आपका, क्या करना है? कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी। आराम से बी आर हटाया प्लस बना दिया, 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 ठीक है। तो बेंजीन रिंग, लेकिन यहां क्या आ गया? अरे बीबी, फिर क्या आ गया? बीबी बैक बॉन्डिंग, क्या आ गई? बीबी बैक बॉन्डिंग। तो और इधर बेंजीन, तो सबसे अधिक हो गया डी। डी के बाद अब देखो यहां दो बेंजीन है, डी के बाद क्या आ गया? बी। यहां बेंजीन है, इधर सी एच थ्री, तीन अल्फा हाइड्रोजन, इधर दो, तीन तीन छह, तो डी बी के बाद क्या आ गया? ए, क्या आ गया? सी। तो D B A C, clear. सीधे कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी देखी, बैक बॉन्डिंग नॉर्मल रेजोनेंस से अधिक स्टेबल होता है, इसलिए सबसे पहले किसको किया हमने? इसको। लोन पेयर के बगल में पॉजिटिव चार्ज हुआ था ना, तो ये लोन पेयर के बगल में पॉजिटिव चार्ज बेटा क्या हो गया? बैक बॉन्डिंग, बीबी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, तो इसका आंसर बता दिए कौन सा ना, आंसर हो गया थर्ड, ठीक है। बोलो 77 का आंसर क्या हो गया? थर्ड, क्लियर है। नेक्स्ट बात, आईयूपीएसी नेम जानबूझ कर दिया गया क्योंकि मेजर आईयूपीएसी नेम, इधर देखो वन टू थ्री, टू पे सीधे लंबी चेन कर ली, टू पे क्या लगा है ये? मिथॉक्सी, टू मिथॉक्सी प्रोपेनल, ये आंसर हो गया third, two methoxy propanal, clear है बात। नेक्स्ट आते हैं, विटामिन डी की कमी से होता है, deficiency of vitamin E cause, ठीक है, इसकी कमी से क्या होता है? स्टर्टी, मतलब इनफर्टिलिटी, बंध्यता, जाना है। और विटामिन ई का केमिकल नेम क्या है? टोकोफेरॉल, जिसमें इनफर्टिलिटी, इनफर्टिलिटी को ही स्टरिलिटी कहते हैं, ठीक है ना। कर लोगे?
नेक्स्ट बात, और सभी विटामिन के केमिकल, आपको विटामिन में क्या याद रखना है, केमिकल नेम याद रखने हैं सबके, और कौन सा डिजीज है हो रहा है। जैसे उसमें था scurvy, ricket, beri beri, vitamin C scurvy, ricket vitamin D, beri beri B, ठीक है। Among the following polymer which one does not contain nitrogen, which does not contain nitrogen. देख लो क्वेश्चन शानदार। अभी देखो इधर एक बार NEET में क्वेश्चन पूछा कि मेलामीन में कितने लोन पेयर हैं। कॉपी में लिखा होगा आपके, जिन्होंने पॉलीमर पढ़ी, कॉपी में लिखा हुआ है कि मेलामीन में छह लोन पेयर। JEE मेन में इस साल वही क्वेश्चन रिपीट कर दिया, ठीक है ना। उन्होंने एडवांस से पूछा था पहले, रुक जाओ, हाँ एडवांस में, IT advance में पहले पूछा था पांच नंबर का क्वेश्चन कि मेलामीन में लोन पेयर की संख्या छह, मेलामीन फॉर्मल रेजिन है ना, इसमें नाइट्रोजन है ही है। इस साल JEE मेन में उसको रिपीट कर दिया कि मेलामीन में कितने लोन पेयर हैं। अब NEET में भी आ सकता है, तो एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा, मेलामीन में लोन पेयर की संख्या बराबर छह। अब इधर देखो नायलॉन, नायलॉन सिक्स ले लो, नायलॉन सिक्स टेन ले लो, नायलॉन सिक्स सिक्स ले लो, नाइट्रोजन है उसमें, जिसे नायलॉन सिक्स है, कैप्रोलैक्टम मोनोमर, ध्यान है, कैप्रोलैक्टम, सब बातें करते रहे। फिर एक क्वेश्चन और पूछता है कि किस पॉलीमर की में जल अपघटन सन्निहित है, मतलब हाइड्रोलिसिस इन्वॉल्व है, ये नायलॉन सिक्स में है, nylon six ten, nylon six six, nylon six six की बात क्या होगा, एडिपिक एसिड और adipic acid C H two four C O H और बोलो ये है हेक्सामेथिलीन डायमीन, इसमें भी नाइट्रोजन है। सिक्स टेन भी आपके है, हेलो एनसीईआरटी में सिक्स टेन भी है, कहां पे है जानते हो, अंदर जो क्वेश्चन जहां पे है ना वहां दे रखा है। तो इसका सिबेसिक एसिड मतलब यहां एट कर दो बस, नायलॉन सिक्स टेन के लिए एट कर दो और ये रहेगा, नाइट्रोजन है, ठीक है, मिटाएं इसको। मेलामिन में हो ही गया नाइट्रोजन, नायलॉन में हो ही गया। डेक्रॉन, डेक्रॉन ये क्या होते हैं, एस्टर लिंकेज इसमें होते हैं, इसमें नहीं होता। तो आंसर कौन सा होगा, सेकंड। ऑर्लोन, ठीक है, एक्रिलेन याद है ना, C H two double bond C H C N, इससे भी नाइट्रोजन है, क्लियर। तो डेक्रॉन में नहीं है, डेक्रॉन में क्या होता है, एस्टर लिंकेज होता है। इसमें भी पूछ ले किसमें एमाइड लिंकेज होता है, तो नायलॉन वाले में। चलें आगे, ठीक। अगली बात, एक कोशिश करी गई भाई। हेलो, इस साल JEE मेन में फिर इस क्वेश्चन को दिया, C S three C H B R two K O H. देखो इधर देखना बेटा, ये लिख दे रहे हैं C H three C H two N H two और यहां C H three C H two C H two N H two. अब यहां कुछ बातें कर लेते हैं, रुक जाओ। कितने mole B R two? One, K O H चार, हो गया। ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं। यहां तो रिड्यूस हो गया सी ओ सी एच टू में। अब इसमें इसमें क्या संबंध है? आइसोमर तो कोई नहीं भाई, हेलो बाबू, आइसोमर तो कोई नहीं है। क्यों? क्योंकि आइसोमर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होना चाहिए? सेम। ये क्या है? होमोलोगस, समजातीय। क्या है बेटा? समजातीय। देख रहे हो ना, सी एच टू का डिफरेंस है और दोनों में एन एच टू। एक बात और, एन एच टू, एन एच और एन अलग अलग क्रियात्मक समूह होते हैं, ठीक है। चाहे सी एच टू का डिफरेंस हो भी, एन एच टू एन एच वाले होमोलोगस नहीं होंगे। बोलो, कर लोगे? नेक्स्ट बात, बहुत बढ़िया, खुसरोव रिएक्शन, सीधे एल्काइन का हाइड्रेशन, ये है ना, ये किया सी ओ एच डबल बॉन्ड क्या कर दिया, सी एच टू, सही है, टोटोमराइज कर दिया, ये बन गया बेंजीन सी ओ सी एच थ्री। बोलो कौन सा आंसर हो गया? फर्स्ट। मजा बांध दो इस बार, इस बार मजा बांधनी है भाई। इस बार 720 जिनसे नजरें मिल रही हैं, 720, कोशिश करो एक बार, और दिन मान सही रहे, 3 घंटा तुम्हारा सेट हुआ तो आएगा। नेक्स्ट बात करें एसिडिक हाइड्रोजन, एनसीईआरटी उठाया हाइड्रोकार्बन का हमने, alkane alkene alkyne, alkyne is more acidic. अब देखो इधर, इधर देखना, ethyne H C triple bond C H, alkyne है ना, ये इसमें एसिडिक हाइड्रोजन है। हाँ एक क्वेश्चन और ले लो इसी में, इसी में अगला लाइन जो दिया है, अगर टर्मिनल एल्काइन है और नॉन टर्मिनल एल्काइन है तो कौन होगा? टर्मिनल, क्योंकि यहां जब H निकालोगे तो मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे क्या है, तो ये मोर एसिडिक होगा, ठीक है। यहां तो simple alkane alkene alkyne benzene दे रखा है, एल्काइन होगा। बोलो, साथ साथ एक एक बात बताते जा रहे हैं उसको। ये हाइड्रोकार्बन एसिडिक स्ट्रेंथ आपको यहां पढ़ना है फिनॉल में और कार्बोक्सिलिक एसिड, बस बस बेटा। कह रहा है in which reaction product has CHO group. बाबू देखो किसमें सीएचओ ग्रुप है, गाटरमान कोच रिएक्शन, बेंजीन के ऊपर क्या आ गया सीएचओ। अरे कोई बड़ी बात नहीं कि ये रिएक्शन देके आपसे यही पूछ ले कि इस रिएक्शन का नाम क्या है, समझ गए। C H C L three K O H, इस रिएक्शन का क्या नाम है, बोलो, रिएक्शन का नाम राइमर टीमन। इस रिएक्शन का नाम क्या है? इटार्ड। बात बता रहे हैं उसको, बात पकड़ो। ये तो निकला और यहाँ C O C S three simple Friedel Craft reaction है ये, है ना, फ्रीडल क्राफ्ट एसा, हाँ फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन दे दे, एसाइलेशन तो किस पे टिक करोगे? एसाइलेशन। नाम भी आ जाए तो, तो किसमें सी एच ओ ग्रुप है, ए बी सी। बोलो भाई, बात एकदम नॉर्मल कर रहे हैं काम, ठीक है। ये देखो साफ आपको बात कर रहे हैं, सीधी बात सुन लो। बेंजीन के ऊपर कोई अल्काइल ग्रुप हो जिसमें अल्फा हाइड्रोजन हो, किसमें जाएगा? COH। यहीं आ जाओ, COH। केवल KOH होता ना <clears throat> तो COK बनता, COK acid base reaction हो जाती, फिर H plus. अब यहाँ C S three M G B R, गिन्नू भैया हेलो, किसी के साथ हम कह रहे हैं पेपर में होना चाहिए ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, माइनस और प्लस, क्या हो गया? CH4। क्या हो गया आंसर? सेकंड। सही है, बोलो भाई, क्लियर कट, सही है बात। नेक्स्ट 86 देखना इधर, COHNH3, केवल COHNH3 <clears throat> याद करो, थैलामाइड थैलीमाइड वाली बात हुई थी। चलो यहां तो सिंपल हीट दे रखा है तो CONH2 हो गया, Br2KOH Hofmann bromide सीधे क्या हो गया? NH2। कौन सा आंसर हो गया? थर्ड। ठीक है, अगर NH3 होता तो CONH4 बनाते, तब हीट देता है, तो एक ही साथ हीट दे रखा है तो कोई दिक्कत है नहीं। बोलो बाबू, कर लोगे? 87 यहां पे इस रिएक्शन के लिए हमने बात की, हाँ यहां तो हो गया NH2, यहां N2 plus Cl minus, JEE ने इस पे भी काम किया था इसलिए इसको दिया, और यहां फ्लोरोबेंजीन। अब सबके नाम इसको याद रखना, ये जो फ्लोरोबेंजीन बाल सीमन रिएक्शन है, इसका नाम है बाल सीमन रिएक्शन। सैंडमेयर गाटरमान कर लेना, गाटरमान कोच अलग है, गाटरमान अलग है, याद है? सैंडमेयर में यील्ड अच्छी आती है, ये सब बातें करना भाई, सब एनसीईआरटी लाइन हम बोल दे रहे हैं, उसको लिख तुरंत किताब लोग अगर भूल गए तुरंत किताब लोग तुरंत खोलो कि अच्छा यहाँ अंडरलाइन से उसमें लिखा है सैंडमेयर की यील्ड गाटरमान से अच्छी आती है, C U C L H C L और सी यू एस सी एल, ऐसे गाटरमान सैंडमेयर दे रखा है, किसकी यील्ड अच्छी आएगी। Most stable resonating structure GOC में आ गया, बोलो भाई मोस्ट स्टेबल। ये देखो यहाँ छह इलेक्ट्रॉन है, ऑक्टेट इनकम्प्लीट, यहाँ छह इलेक्ट्रॉन है, ऑक्टेट इनकम्प्लीट, यहाँ ऑक्टेट कंप्लीट, यहाँ क्या है छह इलेक्ट्रॉन, ऑक्टेट इनकम्प्लीट, तो आंसर कौन सा हो गया? थर्ड।
ठीक है, बोलो भाई सही है, चलें आगे नेक्स्ट। हम्म, ये भी अच्छा क्वेश्चन। ये तो है फिनोलिक ग्रुप, ये तो है फिनोलिक ग्रुप, और ये है एसिड, और इसमें क्या लग गया माइनस एम। अगर ये होता सीओएस, जल्दीबाजी में ऑर्थो मत लगा दिया होगा भाई, ये होता तो ये अधिक होता, लेकिन फिनॉल में ऑर्थो इफेक्ट नहीं लगाओगे तो कौन सबसे अधिक हो गया, फोर्थ, ठीक है ना। अगर यही सीओएच होता तो NO2 ये वाला सही होता, ठीक है। बोलो बात बढ़िया, मजे करो, नॉर्मल बात, कोई उल्टा सीधा काम नहीं, एकदम सिंपल सी। फिर आ गए हम, कौन सी रिएक्शन है, कार्बिल एमीन, वेरी गुड। कौन सी है, कार्बिल, नाम बोलते जा रहे हैं, इसको ध्यान रख लो। एनसी हो गया, इसमें कितने मोल, तीन मोल KOH हो गया। अब L I H four N C है ना, तो ये किसमें जाएगा, बेंजीन टू डिग्री एमीन में, N H C H three. बोलो बेटा, इसको बता दें, देखो करेक्ट आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर ये होता है एनसी का, यही पूछ लेगा, हेलो यही पूछा है कि करेक्ट आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर, तो यहाँ प्लस यहाँ माइनस, इस क्यों, क्योंकि एनसी के बीच में ऐसे होता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड, इसलिए जो देता है उससे प्लस, जो लेगा उस पर माइनस। एच एच काट दिया तो ये हो गया एन एच एच, देखना सी एच टू माइनस, यहाँ प्लस है, यही एच प्लस ट्रांसफर हो गया, तो ये क्या हो गया एन एच सी एच थ्री। कोई भूल रहा होगा इसलिए हमने इसको यहाँ बता दिया। तो कौन सा आंसर हुआ, फर्स्ट, ठीक है ना। यही पूछ लेगा, जैसे एक बार आईआईटी में आया कि C H three N H two और यहाँ C H C L three Q S दे दिया, कहा इसकी करेक्ट आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर, तो एन प्लस और सी पे माइनस, यहाँ इलेक्ट्रोनिगेटिव की वजह से नहीं किया है, एन देता है इसलिए इस पर प्लस, सी पे माइनस, ठीक है। अब नेक्स्ट सुन लो बेटा ध्यान से, अपना काम मेन, यहां से कूल रखो, ठीक है, सेंटर पे आराम से पहले पहुंचना है आपको, एक घंटा पहले पहुंचो, ठीक है, एकदम नॉर्मल, रात को नींद लेनी है अच्छी, सादा खाना खाना है, कोई दिमाग में टेंशन नहीं, शॉर्ट नोट हमने कहा तो बनाए, वही किताब ऐसे पलटते रहो, ठीक है, और बढ़िया होगा, अच्छा सोच के साथ जाओ कि इस बार बेहतर करेंगे। पहला क्वेश्चन उठाया, आराम से किया, कोई क्वेश्चन तुम्हें लगता है कोई पटांग है तो वो सबके लिए होगा बेटा, वो सबके लिए होगा, तुम्हारे नहीं है। कोई किसी क्वेश्चन के साथ ईगो मत पाल लेना कि आईयूपीएसी हमसे बड़ा कोई नहीं है, हम करेंगे ना। अगर कोई दिख रहा है तुम्हें बहुत उल्टा सीधा तो आगे चलो, समझ गए। और नहीं ऐसा आएगा नहीं, लेकिन अगर कहीं ऐसा पड़ गया कोई एक क्वेश्चन तुम्हें, तो कोई दिक्कत नहीं, एक क्वेश्चन छोड़ देना, समझ गए। आगे अपना कंटिन्यू टाइम मैनेज करना है, बबल ध्यान से पहले ही भरते रहो, या फिर ऐसा नहीं कि आराम से करना ये कि लास्ट में सब करते रहो और 10 मिनट बचे तो ये मत सोचना कर लोगे, समझ गए। बीच बीच में आप भर लो बबल, ठीक है। इन सब ये फालतू वाला गलती नहीं करनी है, हाँ, आराम से टिक करना, कोई गोला आराम से सावधानी से भरना, ठीक है। हम सब सीएलसीएन सब आपके लिए प्रे कर रहे हैं कि आप अच्छा करो और बहुत ही बेहतर हो, ठीक है ना। इस साल सब लोग एम्स दिल्ली की तरफ रुख करो, यही अपनी दुआ है। सलाम, thank you, जय CLC.